Hey guys, welcome back to mystery of crypto. I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड ऑनेस्टली मुझे बोलते हुए काफ़ी अच्छा लग रहा है welcome back to mystery of crypto, क्योंकि हमारा जो पाँच साल पुराना चैनल था जो कि यूट्यूब ने टर्मिनेट कर दिया था विदाउट एनी स्पेसिफिक रीज़न, वो वापस आ चुका है। एंड यहाँ पे आपको आठ नौ दिन के बाद फर्स्ट वीडियो देखने को मिलेगी। हमने काफ़ी रिक्वेस्ट की थी यूट्यूब टीम से, हमने डेली के Twitter के ऊपर कैंपेन्स चलाए थे कि हमें सपोर्ट किया जाए। हमने कल नया चैनल भी बनाया था, उसके ऊपर भी एक नई वीडियो डाली थी जिसके ऊपर ऑलरेडी हमारे 700 प्लस सब्सक्राइबर भी हो चुके हैं। तो आप में से काफ़ी लोग ऐसे थे जो हमारी लॉयल कम्युनिटी है जिन्होंने सपोर्ट किया, जो डेली की ट्वीट्स करते थे, हमारी ट्वीट के ऊपर लाइक रीट्वीट करते थे, यूट्यूब टीम से रिक्वेस्ट किया जिन्होंने कि इनका चैनल वापस ला लेके आया जाए, क्योंकि हमने आपको बताया था कि हमने कोई भी जो यूट्यूब की गाइडलाइंस है उसका वायलेशन नहीं किया है। यूट्यूब ने ऑल ऑफ सडन जो है हमारा चैनल को बैन कर दिया था। But finally I am really happy and really thankful for you guys कि जिन लोगों ने भी सपोर्ट किया एंड जिनकी वजह से हमारा चैनल वापस आया है, क्योंकि इसमें हम सबकी मेहनत है, जिन भी लोगों ने एफर्ट्स लगाए, चाहे आपने एक ट्वीट की, चाहे आपने किसी भी ट्वीट को लाइक किया, इसमें आपका पार्टिसिपेशन है। And I am really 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 happy and I love you guys. And मैं ट्राई करूंगा अब आने वाले टाइम में हम आप लोगों के लिए और बढ़िया अपडेट्स लेके आएँ और नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करें, ताकि आप लोग यहाँ इस crypto currency फाइनेंशियल मार्केट से और ज़्यादा पैसा कमा सको एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी यहाँ पे नॉलेज भी इंक्रीज हो, क्योंकि यहाँ पे ये इतनी अनसर्टेन चीज़ हुई जो कि हमने एक्सपेक्ट नहीं की थी। हमारा पाँच साल का हार्डवर्क था जो कि यूट्यूब ने ऑल ऑफ सडन उड़ा दिया था। और यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें यूट्यूब की तरफ से मेल देखने को मिली थी अभी से उन्नीस घंटे पहले, जहाँ पे यूट्यूब ने बोला कि I am sorry to have to tell you that it's has been decided to keep your channel suspended from the platform due to its community guideline violation. अभी से उन्नीस घंटे पहले ये लोग बोल रहे हैं कि तुमने गाइडलाइन की वायलेशन की है, हम तुम्हारा चैनल वापस नहीं देंगे, इसको सस्पेंड रखेंगे। एंड then आज सुबह अगेन छह बजे के आसपास ये मेल हमें देखने को मिली। After taking another look we can confirm that your channel does not violate any community guidelines. देख रहे हो, मतलब कुछ भी लाइक इन, इन लोगों ने रिव्यू भी नहीं किया चैनल को, ऑल ऑफ सडन इन्होंने एल्गोरिदम की वजह से, I don't know किस वजह से इन्होंने चैनल को सडनली सस्पेंड कर दिया। एंड then हम कंटिन्यूसली यहाँ पे अपील कर रहे थे, बट इन्होंने एक बार भी चेक नहीं किया सही से। बट I am happy कि फाइनली यहाँ पे हमारा चैनल वापस आ गया है। बट इतनी बड़ी कंपनी यूट्यूब जैसी, गूगल जैसी, इनको थोड़ा और वर्क करना चाहिए अपने सिस्टम के ऊपर, क्योंकि कोई एक क्रिएटर जो कि पाँच साल से वीडियो डाल रहा है, या फिर मेरे पास कम्युनिटी थी, हम लोगों ने Twitter के ऊपर रिक्वेस्ट किया, जिन लोगों के पास कम्युनिटी नहीं होती है वो लोग क्या करेंगे, उनका तो चैनल चला गया, उनकी तो मेहनत इतनी चली गई। बट एनी हाउ हमारा चैनल वापस आ गया और यही सबसे बड़ी चीज़ है। और हम ट्राई करेंगे आपके लिए नई चीज़ें लाने की। आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर हमें ज़रूर बताइए कि आपका, आपको क्या लगता है क्या चीज़ें हमें इंट्रोड्यूस करनी चाहिए अपने चैनल के ऊपर। लाइक हम ए एम एस कर सकते हैं, पॉडकास्ट कर सकते हैं, या फाइनेंस से रिलेटेड आप वीडियोस देखना चाहते हो, या कुछ भी चीज़ जो आपको लगता है कि हमें अपने चैनल पे स्टार्ट करनी चाहिए जिससे आप लोगों को कोई वैल्यू एडिशन मिले, वो हम जल्दी स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। मेक श्योर नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड ये जो न्यू चैनल है हमारा, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि अब मुझे यूट्यूब पे इतना ट्रस्ट नहीं है कि ऑल ऑफ सडन वापस कभी यूट्यूब हमारा चैनल को गायब कर दे, क्योंकि यहाँ पे कोई गलती भी नहीं थी जो कि इन्होंने खुद ने एक्सेप्ट कर लिया है। देन ऑल ऑफ सडन इन्होंने चैनल रिमूव किया।
बट चलो ठीक है, ये चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि मैं लाइक काफ़ी हैप्पी हूँ। लास्ट के पाँच सात दिन से थोड़ा अजीब सा मूड हो रखा था because of YouTube thing, but finally our channel is back. And ये मेरा चैनल नहीं है, ये हम सब का चैनल है। हम सब मिलकर इसको यहाँ पे ग्रो करने वाले हैं और नई चीज़ें यहाँ पे आप लोगों के लिए लेके आएंगे। तो अब बात कर लेते हैं मार्केट के बारे में, क्योंकि काफ़ी टाइम से बात नहीं की है। यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं, काफ़ी लोगों का पूछना है कि क्या bitcoin का बॉटम आ चुका है, क्या यहाँ से हमें और ड्रॉप देखने को मिल सकता है। तो उस चीज़ के बारे में मैं आपको थोड़ी और अपडेट देना चाहता हूँ कि क्या मार्केट के सिनेरियो को देख के अभी के टाइम में हमें लग रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बात करें तो bitcoin थोड़ा सा अपने बॉटम से बाउंस हुआ है, जो कि अठारह हज़ार डॉलर से भी नीचे चला गया था। अगेन twenty one thousand dollar आ चुका है। इथीरियम ग्यारह सौ पचास डॉलर आ चुका है, जो कि ऑलमोस्ट फाइव परसेंट अप है लास्ट के ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर। और फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात करें जो कि छः तक पहुंच गया था। लाइक मैंने फर्स्ट टाइम देखा है पाँच छः के आसपास फियर एंड ग्रीड इंडेक्स को, बट अभी फाइनली ग्यारह के आसपास आ गया, यानी कि थोड़ा कूल डाउन हो रहा है मार्केट का माहौल। बट यहाँ पे अगर हम बात करें क्या बॉटम आ चुका है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जब bitcoin का डेथ क्रॉस ओवर हुआ था ऑलमोस्ट अभी से दो तीन चार महीने पहले, तब हमें मार्केट के अंदर अच्छा ड्रॉप देखने को मिला था। वीकली के ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें ये डेथ ऑफ क्रॉस ओवर देखने को मिला था एंड उसके बाद मार्केट काफ़ी ज़्यादा क्रैश हुई थी। एंड ये जो जोन था हमारा थर्टी से थर्टी फाइव से थर्टी फाइव फोर्टी डेज के आसपास ये जोन चला था हमारा, जिसके अंदर bitcoin एक ही प्राइस रेंज के अंदर चल रहा था अराउंड थर्टी थाउजेंड डॉलर के आसपास, आपको पता होगा। देन क्रैश हुआ एंड वापस bitcoin यहाँ पे एक जोन क्रिएट करने की ट्राई कर रहा है, जिसकी जो सपोर्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट वो है उन्नीस हज़ार सात सौ डॉलर से लेके बीस हज़ार डॉलर तक, जो कि हमारे लिए एक अच्छी सपोर्ट का काम कर रही है। एंड यहाँ पे रेजिस्टेंस की बात करें तो इस लेवल को ब्रेक करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, जो कि बनता है इक्कीस हज़ार पाँच सौ डॉलर से लेके बाईस हज़ार पाँच सौ डॉलर। तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि bitcoin को एनी फर्दर अपवर्ड मूवमेंट के लिए सबसे पहले bitcoin को twenty two thousand five hundred dollar को क्रॉस करना पड़ेगा, क्योंकि सिचुएशन अभी पहले जैसी नहीं है। ऐसा नहीं है कि मार्केट एकदम से क्रैश हुई वापस रिकवर हो जाएगी। आपको पता होगा ग्लोबल सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं चल रही है। अगर हम बात करें तो 1973 के अंदर फेड ने इंटरेस्ट रेट हाई कर, करने स्टार्ट किए थे एंड डेढ़ साल के अंदर फेड ने ऑलमोस्ट पचास फोर्टी मतलब डबल कर दिए थे इंटरेस्ट रेट को, जितने पहले थे उससे डबल कर दिए थे। तो उस दौरान में डेढ़ साल के इंटरवल के अंदर ऑलमोस्ट 45 से 50 परसेंट के आसपास जो है मार्केट क्रैश हुई थी स्टॉक मार्केट की। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं जब भी रिसेशंस आए थे, लाइक अगर हम यहाँ पे देखें तो 2001 के अंदर, उसके बाद देन अगेन 2008 के अंदर हमें रिसेशंस देखने को मिले, जब जो एसपीएक्स है वो 50 परसेंट तक डाउन चला गया था। और अभी वापस बात चल रही है कि रिसेशन हमें देखने को मिल सकता है। तो अगर यहाँ पे रिसेशन आता है तो ऑलरेडी एसपीएक्स जो है वो फाइव थाउजेंड से ऑलमोस्ट थर्टी सेवन हंड्रेड तक तो आ चुका है, बट यहाँ पे अगर फिफ्टी परसेंट की करेक्शन आती है तो हमें twenty four twenty five hundred यानी कि यहाँ से अनदर ट्वेंटी फाइव परसेंट का क्रैश देखने को मिल सकता है। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे ये है कि अभी तक किसी भी रिसेशन के टाइम में, चाहे वो टू थाउजेंड वन के अंदर आया था, टू थाउजेंड एट के अंदर आया था, उस टाइम पे bitcoin नहीं था।
तो ये सबसे बड़ी चीज़ देखने वाली है कि अगर अब रिसेशन आता है, जैसे कि बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट, बड़े बड़े एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं, तो उस रिसेशन के दौरान bitcoin की क्या यहाँ पे लाइक सिचुएशन रहने वाली है? क्या bitcoin भी क्रैश होगा इतनी तेजी से, या फिर bitcoin के अंदर हमें कुछ चेंजेस देके एक पंप देखने को मिल सकता है? क्योंकि bitcoin को हमेशा से हेज अगेंस्ट इन्फ्लेशन बोला जाता है, बट अभी तक हमें इतना देखने को नहीं मिली है ये चीज़, क्योंकि bitcoin एनी हाउ कहीं ना कहीं पे स्टॉक मार्केट से अभी कैसे ना कैसे रिलेटेड हो चुका है और कोरिलेट उसी के अकॉर्डिंग चलता है। यानी कि स्टॉक मार्केट पंप हो रही है तो bitcoin पंप होता है, स्टॉक मार्केट अगर गिरती है तो bitcoin भी साथ में गिरता है। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है, तो हम इसी चीज़ का वेट कर रहे हैं, बट ऐसा नहीं लग रहा है कि बॉटम पास आ चुका है, क्योंकि यहाँ से और क्रैश हमें थोड़ा देखने को मिल सकता है जब तक ग्लोबल सिचुएशन इंप्रूव नहीं होती है। बट जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया, अगर बियर मार्केट होती है तो हमें इन बिटवीन छोटे छोटे पंप देखने को मिलते हैं। सपोज करो bitcoin बीस हज़ार आ गया तो वापस हमें पच्चीस हज़ार डॉलर देखने को मिल सकता है, देन अगेन क्रैश होके, समझ रहे हो, छोटे मोटे पंप देखने को मिलते हैं, बट ओवरऑल अभी तक बॉटम आसपास नहीं है। आई थिंक कि हमें अगर यहाँ पे ये वाली मतलब इस बॉक्स से वापस नीचे आता है तो पहली सपोर्ट हमें यहाँ पे मिलेगी, जो कि बनती है सत्रह हज़ार आठ सौ डॉलर से लेकर अठारह हज़ार डॉलर के आसपास। और अगर इसको भी ब्रेक करता है तो उसके बाद जो हमारे पास 300 एम ए है, जो कि हमने प्रीवियस वीडियोस के अंदर आपको बताया था, वहां पे हमें नेक्स्ट सपोर्ट मिलने वाली है और वो एरिया रहेगा अराउंड सिक्सटीन थाउजेंड डॉलर का। तो वहां से आई थिंक हमें एक अच्छा बाउंस देखने को मिलेगा। बाकी अगर आपने हमारी लास्ट वीडियो चेक नहीं की है कि best buy range for bitcoin, तो वो जरूर चेकआउट करें, जहां पे हमने आपको डिफरेंट बाय रेंज बताई है विद प्रॉपर सॉलिड रीजन कि क्यों यहां पे आपको bitcoin को बाय करना चाहिए। और अगर आप वहां वहां पे bitcoin को बाय करते हैं तो आपकी एक सॉलिड बाय रेंज बन जाएगी। और ये चीज ध्यान रखिए कि प्रॉफिट कौन कमाता है मार्केट से, फाइनेंशियल मार्केट से प्रॉफिट सिर्फ वही लोग कमाते हैं जो कि बियर मार्केट, जब मार्केट क्रैश होती है तब बाय करते हैं और बुल मार्केट के अंदर बेचते हैं। अब आप में से काफी लोग लॉस के अंदर इसलिए हैं क्योंकि आप लोगों ने बुल मार्केट के अंदर बाय किया था 2021 के अंदर, और अब मार्केट इतनी खराब चल रही है, अब आप में से काफी लोग सेल करने का सोच रहे होंगे। तो इससे बढ़िया आप थोड़ा अपनी स्ट्रेटेजीज बनाइए, ऐसा मत सोचिए कि अभी मार्केट यहाँ से पंप हो जाएगी तो एक साथ पैसा इन्वेस्ट कर दें, बट अपना पार्ट्स के अंदर, जैसे कि हमने आपको इस वीडियो के अंदर बताया था कि किस अकॉर्डिंग आपको मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, तो लास्ट वीडियो हमारी जरूर चेकआउट करें, इसके अंदर आपको काफी चीजें देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ यहाँ पे कांग्रेस के साथ मीटिंग्स वगैरह हुई थी, जिसमें चार्ली हॉकिंसन जो कि आडा के फाउंडर है, उन्होंने बताया कि काफ़ी चीज़ें कि यहाँ पे रेगुलेटरी फ्रेमवर्क आना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम भी देखें तो अगर लॉन्ग टर्म मार्केट को सर्वाइव करना है तो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी से छः महीने पहले टोटल मार्केट कैप तीन ट्रिलियन डॉलर की थी और आज एक ट्रिलियन डॉलर से भी कम चली गई थी कुछ टाइम पहले। तो आप देख सकते हैं दो ट्रिलियन मार्केट से वाइप आउट हो गया। और अब लास्ट टाइम पे जो दो हज़ार अठारह उन्नीस में लोगों ने पैसा खोया वो हम जैसे पैसे थे, हम जैसे लोग थे, जो रिटेलर्स लोग थे, जिन्होंने हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख डॉलर तक गवाया था। बट अभी जो पैसा खो रहे हैं वो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, जिनके पास बड़ा पैसा है, जो पूरी इकोनॉमी को संभालते हैं। अगर वो लोग भी मार्केट को नहीं समझ पा रहे हैं, मार्केट की मैनिपुलेशन को नहीं समझ पा रहे हैं। आप देख सकते हैं माइक्रो स्ट्रेटेजी का कितना बड़ा लॉस हुआ, लूना का, या फिर थ्री एरो कैपिटल जो कि बिलियन डॉलर फंड की कंपनी थी, जो बिलियन डॉलर को मैनेज करती थी, वो कंपनी इंसॉल्वेंट हो गई। तो यहाँ पे इस बार जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, जो बड़े इन्वेस्टर है, उनको बहुत बड़ा झटका लगा है। तो इसी चीज़ के बारे में यहाँ पे बात हुई कि जो यहाँ पे रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है वो आना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और उसी को देख के आगे मार्केट मूव हो सकती है। बट ओवरऑल मार्केट की कंडीशन धीरे धीरे इंप्रूव होती हुई दिख रही है, क्योंकि लॉन्ग टर्म का पिक्चर देखें तो हमें पता लगता है कि चीज़ें इंप्रूव होगी, क्योंकि अडोप्शन कहीं ना कहीं पे बढ़ रहा है। यहाँ पे binance ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो के साथ पार्टनरशिप कर ली है और एनएफटीज लेके आ रहे हैं, अपनी एनएफटी सीरीज लेके आ रहे हैं, जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट एनएफटीज में भी ये लॉन्च करने वाले हैं। अगर आपको नहीं पता है, ऑब्वियसली आपको पता होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो कितना बड़ा नेम है और उनके 500 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हैं, ऑलमोस्ट 500 मिलियन के आसपास फॉलोअर्स हैं Instagram के ऊपर। तो आप देख सकते हैं अगर इतने लोगों के सामने यहाँ पे crypto currency की एनएफटी की प्रमोशंस होती है तो एनी हाउ लोग समझेंगे कि क्या है crypto currency, कैसे वर्क करती है। टाइम लगेगा थोड़ा, जो कि इवेंचुअली अभी हम अर्ली स्टेज के अंदर है, बट टाइम के साथ साथ चीज़ें इंप्रूव डेफिनेटली यहाँ पे होने वाली है। तो ये चीज़ हम आपको इस वीडियो के थ्रू शेयर करना चाहते थे कि Bitcoin के बॉटम अभी नियर नहीं है, हो सकता है यहाँ से हमें थोड़ा और क्रैश देखने को मिले, बट आपको केयरफुल यहाँ पे इन्वेस्टमेंट थोड़ी सी करनी है। बाकी आप बताइए आपका क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगता है कि इस बियर मार्केट के अंदर Bitcoin कितना नीचे जा सकता है, क्योंकि ग्लोबल मार्केट जैसे जैसे इंप्रूव होगी वहां पे हमें सभी मार्केट, सभी चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, crypto currency मार्केट हो, पंप होती हुई दिखेगी। बट जब तक ग्लोबल सिचुएशन, ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन सही नहीं होती है, वहां पे हम एक बड़ा पंप एक्सपेक्ट मार्केट से नहीं कर सकते हैं। तो ये थे major update इस वीडियो के लिए। I hope आपको समझ में आए होंगे। And once again thank you so much, हमारा चैनल वापस आ चुका है और आप हमारा जो नया चैनल है जो कि हमने कल ही क्रिएट किया था, जिसपे 700 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, lucky mittal के नेम से है वो, उसको जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। वहां पे भी आपको कुछ ना कुछ अपडेट्स मिलते रहेंगे और एज ए बैकअप चैनल रखेंगे हम कि कभी भी अगर फ्यूचर के अंदर कोई भी इशू आता है तो एटलीस्ट हम अपनी कम्युनिटी को अपडेट कर सकें, अपनी कम्युनिटी को न्यूज़ शेयर कर सकें। And thank you so much. इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या नई चीज़ आप mysteryofcrypto के ऊपर देखना चाहते हैं। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।